हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ने जो Class-9 के लिए हिंदी का जो 100 नंबर का पेपर आने वाला है उसमें कौन सा टॉपिक आएगा, कितने नंबर के टॉपिक आएंगे, किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, ग्रामर का क्या पार्ट होगा, कौन-कौन से क्वेश्चन किस टाइप से आने वाले हैं, उनके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और जल्दी ही आपको इस चैनल पे इस प्लेलिस्ट में ही आपको हिंदी का मॉडल पेपर मिल जाएगा। कहने का मतलब 9th क्लास का जो आपके हिंदी का पेपर है वार्षिक परीक्षा में कैसा आने वाला है वैसा पेपर आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट में यहाँ नीचे मिल जाएगा। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि सिर्फ हिंदी ही नहीं आपको यहाँ पे इंग्लिश, साइंस, SST, संस्कृत सभी का यहाँ पे मिलेगा, ठीक है, गणित वगैरह सबका आपको यहाँ पे पेपर जो है मॉडल पेपर मिल जाएंगे और सभी का ये Blueprint भी मिल जाएगा कि आपके एग्जाम में पेपर कैसा आने वाला है। अब 100 नंबर का आपके पेपर होगा जिसमें अपठित बोध ये 15 नंबर का, मतलब जो आपको पैसेज मिलेगा शुरुआत में वो 15 नंबर का होगा। रचना ये आपके 15 नंबर के आने वाली है रचना, ठीक है। व्यावहारिक व्याकरण 15 नंबर की व्याकरण आने वाली है। क्षितिज भाग 1 है वो 40 नंबर की है और कृति का भाग 1 है वो आपके 15 नंबर की है। अब इसमें कैसे आगे डिवाइड किया वो समझिएगा। अपठित बोध हमने अभी बात किया कितना कि 15 नंबर का है, जिसमें अपठित गद्यांश जिसमें 8 बहुचयनात्मक प्रश्न, बहुचयनात्मक का मतलब हो गया कि आपको उसमें से चुनना है क्वेश्चन में से 8 प्रश्न वो मिलेंगे 8 नंबर के। अपठित काव्यांश ये गद्यांश हुआ, अब काव्यांश उसमें 7 बहुचयनात्मक प्रश्न मिलेंगे, टोटल मिला के आपके 15 अंक हो गए, ठीक है ना। अगला जो सेक्शन रहेगा जिसमें आपको रचना के कार्य, रचना में क्या आएगा, रचना में आपको संकेत बिंदु के आधारित किसी आधुनिक विषय पर 200 शब्दों में कम से कम 20 से 40 लाइनें, कहने का मतलब 20 से 40 नहीं 30 से 40 लाइनों में लगभग आपको क्या लिखना पड़ेगा, एक निबंध लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। और उसमें विकल्प सहित मतलब आपको उसमें ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। ये आपके 6 नंबर का आएगा। कहने का मतलब निबंध लेखन कितना होगा, 6 नंबर का होगा आपके लिए, ठीक है। फिर आता है अपने संवाद लेखन और पत्र लेखन, ये आपको विकल्प रहेंगे दोनों में, या तो आप संवाद लिखिए या पत्र लेखन लिखिए, ये 5 नंबर का आपके आने वाला है। फिर आप प्रतिवेदन रिपोर्ट लेखन 100 शब्दों में आपको क्या रिपोर्ट लिखनी है एक 100 शब्दों में 4 नंबर की, ठीक है। फिर आते हैं अपने व्याकरण, व्याकरण किस टाइप की आएगी, तो व्याकरण के अंदर 8 रिक्त स्थान पूर्ति वाले, 3 अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, 2 लघुत्तरात्मक प्रश्न, ऐसे टोटल ये आपको मिलने वाले हैं। क्या वापस सुनिएगा, 15 नंबर की व्याकरण है, ठीक है ना, जिसमें आपको 8 रिक्त स्थान वाले प्रश्न हैं, ठीक है, 3 अग-, अति लघुत्तरात्मक और 2 लघुत्तरात्मक प्रश्न है। टोटल कितने हो गए अपने, अ, 5 8 5 13 प्रश्न आपको मिलेंगे 15 नंबर के, ठीक है ना, जिसमें से ये 2 प्रश्न रहेंगे आपके, अ, 2 2 यानी 4 नंबर के ये रहेंगे, और ये 3 नंबर के रहेंगे, और ये 8 नंबर के रहेंगे। ऐसे करके आपके टोटल ये कितने नंबर हो जाएंगे, 8 7 15, 15 नंबर का आपके ये व्याकरण रहने वाली है। अच्छा, व्याकरण टॉपिक कौन कौन सा आपको तैयार कर लेना है, तो देखिए शब्द निर्माण, जिसमें आपको प्रत्यय, उपसर्ग, विशेषण, लिंग, वचन, ये आपको अच्छे से तैयार कर लेना तीन नंबर का, ठीक है। परसर्ग या कारक ने का क्रिया पर प्रभाव, ये तीन नंबर का है। ये सारे टॉपिक आपको यहाँ मिलेंगे और हिंदी का मॉडल पेपर भी आपको यहाँ मिल जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है ना। अगला आपको वाक्य रचना, सरल और संयुक्त वाक्य, ये तीन नंबर का मिलेगा। पर्यायवाची, विलोम शब्द, श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द, ये तीन नंबर का, ठीक है ना। और मुहावरे, ये भी तीन नंबर के मोस्ट इंपोर्टेंट मुहावरे हो गए, पर्यायवाची, विलोम शब्द, श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द, सब आपको यहाँ पे मिलेगा। बस आपको क्या करना, आपके एग्जाम के रिलेटेड हर ऑथेंटिक न्यूज़ मिलेगी आपको। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि सभी सब्जेक्ट के इसी टाइप से आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। अब देखते हैं अपनी किताबों से कैसे प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। किताबें दोनों मिला के आपकी होगी पचपन नंबर की, ठीक है। पहली अपने क्षितिज भाग एक है चालीस की है, दूसरी अपने पंद्रह नंबर की है, टोटल पचपन अंक अपने हो गए, ठीक है ना। जिसमें आपको चालीस नंबर कैसे लाने हैं वो देखिए। निर्धारित गद्य पाठों में किन्हीं दो गद्यांशों को आपको दे देंगे, दोनों में से आपको कोई एक को पूरा पूरे छह प्रश्न मिलेंगे उसमें हल करने। कहने का मतलब ऊपर भी गद्यांश नीचे भी गद्यांश, बीच में लिख दिया है अथवा, क्या लिख दिया अथवा, अथवा, ठीक है। अब इसमें भी आठ छह प्रश्न है, इसमें भी छह प्रश्न है, ठीक है। जिसका आंसर देना चाहो आप दे सकते हो, ठीक है। ये छह नंबर हो गए। फिर है अपने निर्धारित कविताओं से किन्हीं दो पद्यांशों में से विकल्प में से अर्थ ग्रहण संबंधी छह प्रश्न। कहने मतलब अभी गद्यांश थे, अभी रहेंगे पद्यांश कविता टाइप में, ठीक है। यहाँ है, ऊपर भी है, इसमें भी छह छह प्रश्न है, आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है। फिर आएगा अपने लघुत्तरात्मक प्रश्न, ठीक है ना, जिसमें लघुत्तरात्मक प्रश्न किस टाइप के आएंगे वो देखते हैं। जिसमें आपको क्या मिलेंगे प्रश्न कौन से किस टाइप के, छह अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, तीन गद्य से तीन पद्य से, छह नंबर हो गए, ठीक है। पांच लघुत्तरात्मक प्रश्न, जिसमें से तीन गद्य से दो पद्य से, पद्य कविताओं वाला भाग है ना, उसमें से दो मिलेंगे, टोटल दस नंबर हो जाएंगे आपके, ठीक है ना। आपको ये अच्छा समझ आ रहा है तो बहुत बढ़िया बात है, क्योंकि सभी विषयों में ऐसे वीडियो जो आपके हैं अपलोड कर दिए गए हैं, ठीक है, प्लेलिस्ट मिल जाएंगे। और दूसरी बात, आपको इस पे पेपर भी मिल रहा है, ठीक है ना, पेपर भी मिल जाएगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, आपके नाइन्थ के पेपर बहुत ही शानदार होने वाले वार्षिक, ठीक है ना। फिर अगला है अपना एक दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न, गद्य और पद्य में विकल्प के साथ, ठीक है, एक बड़ा प्रश्न रहेगा, ठीक है, जिसको आपको विकल्प के साथ, मतलब आप विकल्प दोनों में इसको एक कर सकते हैं, ठीक है। किसी एक रचनाकार का परिचय, कवि अथवा लेखक का विकल्प के साथ, आपको कवि का परिचय भी दे सकते हैं, लेखक का भी दे सकते हैं, लेकिन दोनों में से अथवा में रहेगा, दोनों में से कोई एक आपको करना पड़ेगा, चार नंबर, ठीक है। फिर एक निबंधात्मक प्रश्न आएगा, ठीक है, गद्य पद्य दोनों में से, और आपको विकल्प के साथ वो करना है, ठीक है ना। फिर अपनी जो पुस्तक है, अपने पूरक पुस्तिका कृतिका भाग एक, पंद्रह नंबर के इसमें से क्वेश्चन आने वाले हैं, जिसमें तीन अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है, ठीक है, दो लघुत्तरात्मक प्रश्न है, ठीक है, दो दो नंबर के दो हो जाएंगे और एक तीन नंबर का रहेगा, ठीक है ना।
और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न इसमें विकल्प मिलेगा, ठीक है ना। मतलब बड़ा प्रश्न है तीन नंबर का तो आपको इसमें विकल्प मिलेगा। निबंधात्मक प्रश्न एक रहेगा जिसमें भी आपको विकल्प मिलेगा। तो इस प्रकार से आपका हिंदी का रहने वाला है, ठीक है ना। बाकी विषय का भी आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या प्ले लिस्ट में वीडियोस पढ़ें, आप जाके देख सकते हैं। आपके चाहे अंग्रेजी हो या फिर आपके विज्ञान हो, ठीक है, इन सभी के पेपर भी मिल जाएंगे, ठीक है। इस साल के 2024 में जो एग्जाम होने वाला है ना, उसके पैटर्न के अनुसार सारे मॉडल पेपर आपको यहाँ पे मिलेंगे सभी सब्जेक्ट के, ठीक है। अंग्रेजी हो गया, चाहे आपके SST यानी सामाजिक हो गया, साइंस हो गया, ठीक है, मैथ हो गया, ठीक है ना, सभी का आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, संस्कृत हिंदी सबके, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।